क्या ये वीडियो कोई क्लिकबेट है? सिर्फ एक पर्टिकुलर रूल से, एक पर्टिकुलर trading discipline से कैसे मेरी पूरी trading जर्नी चेंज हो सकती है? कैसे मैं मार्केट में और अच्छा ट्रेडर बन सकता हूँ? जी नहीं, ये वीडियो बिल्कुल भी क्लिकबेट नहीं है। और मैं अभी आपको बता दूँ, सिर्फ इस एक वीडियो में आपको चार चीज़ें मिलेंगी। पहला, आपको एक ऐसा रूल पता चलेगा जिससे आप जो है मार्केट में सर्वाइव कर पाएंगे, आप बहुत ज़्यादा अच्छे ट्रेडर बनने के केपेबल हो पाएंगे। दूसरा, आपको ये पता चल पाएगा कि आप डिसिप्लिन्ड हैं कि नहीं है। आपके डिसिप्लिन इंप्रूव करने के लिए मैं आपको एक बहुत अच्छा टास्क देने वाला हूँ। तीसरा, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट की मेंटरशिप मेरी तरफ से मिलने वाली है। कोई मेरे डीमैट अकाउंट से, कोई मेरे लिंक से डीमैट अकाउंट नहीं खोलना है, कोई आपको जो है आ, कहीं मुझे पैसे नहीं देना है, कुछ नहीं करना है, बस मुझे आपको अपनी एफर्ट्स दिखानी है, ठीक है। और चौथा, फ्री हैंड होल्डिंग सेशंस, मतलब मैं आपको ऑर्डर बुक देख के एक हफ्ते तक चेक करूंगा कि आपको लॉसेस क्यों हो रहे हैं, क्योंकि मैं जानता हूँ अगर इस वीडियो में जो चीज़ मैं बताने वाला हूँ अगर आप उसको रेगुलर बेसिस पे कंसिस्टेंटली फॉलो करेंगे तो आपको लॉसेस तो नहीं होने वाले। Hello everyone, my name is Vishal Chaurasia and I welcome you to Vade Securities. देखिए क्या होता है ना कि हमारी trading जर्नी में हमें जो है एक चीज़ बहुत मेजरली परेशान करती है, वो है हमारे जो लॉसेस होते हैं वो हमेशा हमारे प्रॉफिट से बड़े रहते हैं। हमारे जो लूजिंग डेज रहते हैं वो हमारे प्रॉफिट से बहुत ज़्यादा बड़े रहते हैं, प्रॉफिटेबल डेज से बहुत ज़्यादा बड़े रहते हैं। मतलब हमने लॉस लिया तीस हज़ार का, अगले दिन प्रॉफिट हुआ गिन के दस हज़ार का। तो आखिर ऐसी गलती हो क्यों रही है? इस वीडियो के अंत तक आपको वो भी चीज़ समझ में आने लगेगी। और साथ ही में ना कई ट्रेडर्स की दिक्कत क्या होती है कि वो जब भी ऑप्शन बाइंग में एंटर करते हैं वो अपना अकाउंट ब्लो कर चुके रहते हैं, वो अपना वो मार्केट में इतना टिक ही नहीं पाते हैं कि वो एक्चुअल में एक्चुअल में वो जो है मार्केट से सारी नॉलेज गेन कर पाए, एक्चुअल में वो जो है अच्छे ट्रेडर बन पाए। क्योंकि जब वो मार्केट में मार्केट उन्हें उनका सारा पैसा लेके भगा दे रहा है तो वो ट्रेडर कहाँ से बन पाएंगे, वो अपनी trading से सीख कहाँ पाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए मैंने क्या किया है ना, एक सिंगल रूल आपके लिए बना, एक सिंगल रूल नहीं नहीं पूरी रूल बुक बनाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मैं बस एक सिंगल रूल इस वीडियो में देने वाला हूँ, उस रूल को बस फॉलो कर लीजिए, ठीक है। आप अगर उस रूल को फॉलो करते हैं, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आफ्टर थर्टी डेज आप प्रॉफिट में ही क्लोज करेंगे। और अगर आफ्टर थर्टी डेज आप वो रूल फॉलो करने के बाद प्रॉफिट में नहीं क्लोज करते हैं, ठीक है, तो मैं आपको मैं खुद आपका ऑर्डर बुक चेक करूंगा, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट मैं आपका खुद ऑर्डर बुक चेक करूंगा, मैं आपका खुद अकाउंट देखूंगा, मैं खुद आपको एक एक ट्रेड जज करके डिसाइड करूंगा कि आप क्यों प्रॉफिटेबल नहीं हो पा रहे, ठीक है। और फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सेटअप्स जो भी आप मुझे लगे कि आपको इस सेटअप में चेंज करना है, ये आपकी psychology गड़बड़ है, ये आपका रिस्क, वो सारी चीज़ें मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सॉल्व करवाऊंगा। कुछ नहीं आपको करने की जरूरत है, बस जो आगे टास्क दूंगा उसको कंप्लीट करिएगा। तो सबसे पहले रूल के बारे में बात करते हैं, ठीक है। एक बहुत छोटा सा रूल है, बहुत छोटा। इस रूल ने ना मुझे क्या किया ना, बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन होने में हेल्प किया, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन होने में हेल्प किया। मेरी एक trading में एक कंसिस्टेंसी लाई इसने, और एक सिर्फ उस कंसिस्टेंसी की वजह से ना आज मैं पहले से बहुत ही अच्छा, बहुत बेटर ट्रेडर बन पाया। तो वो रूल क्या है, आपको जो है एक एक फिक्स्ड क्वांटिटी डिसाइड करनी है, आपको एक फिक्स्ड क्वांटिटी डिसाइड करनी है कि हाँ मैं इतने क्वांटिटी से अगले पूरे एक महीने ट्रेड करूंगा। मतलब अगर कोई मान लीजिए कोई यहाँ पे ट्रेडर है जो कि पचास क्वांटिटी से ट्रेड करता है, ठीक, लेकिन आपने नोटिस क्या किया होगा ना कि जैसे आपके लॉसेज होते हैं चाहे प्रॉफिट्स होते हैं, आप क्वांटिटी को बढ़ाते घटाते रहते हैं अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से। आज आपने पचास से ट्रेड किया, कल आपको मार्केट लग रहा है कि नहीं बहुत ऊपर जाने वाला है, नहीं नहीं मार्केट जाएगा, अस्सी क्वांटिटी से ट्रेड किया, हो सकता है लॉसेज हो रहे हो आपके, आपने सोचा कि क्वांटिटी डबल डबल करके पचास के बजाय सौ क्वांटिटी में ट्रेड करके मैं तुरंत जो है अपने लॉसेज रिकवर करता हूँ। जी नहीं, ऐसा आपको कुछ नहीं करना। आपको मैं सिर्फ एक रूल फॉलो करने के लिए कह रहा हूँ, एक सिंपल सा रूल।
कि आपको 30 दिन तक आपको for thirty whole days you have to follow just one single rule. आपको अपनी क्वांटिटी फिक्स रखनी है। आप अगर 50 क्वांटिटी से आज ट्रेड कर रहे हैं तो एक महीने के एंड में भी आप 50 क्वांटिटी से ट्रेड करें। देखिए प्रॉफिटेबल आप ऐसे भी नहीं है, ठीक है, आप प्रॉफिट अभी भी नहीं कमा रहे हैं, आप अभी भी जो है आपके लॉसेस प्रॉफिट से बड़े हो रहे हैं, आप अभी भी एंड ऑफ द मंथ जो है आप लॉसेस में क्लोज कर रहे हैं। तो क्यों ना मेरी एक बार बात मान के देखिए, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको बहुत सारी मेंटरशिप भी मिल जाएगी, ठीक। अब ज़रा बात करते हैं मेंटरशिप के बारे में। इस रूल को थोड़ा सा और एक्सपैंड करता हूँ मैं, थोड़ा सा और एक, एक छोटा सा पॉइंट इसमें मैं और ऐड करता हूँ, ठीक है। आपको अपनी क्वांटिटी फिक्स रखनी है, आपको अपना पहला ट्रेड जो लेना है वो बहुत सोच समझ के लेना है, और पहले ट्रेड के बाद अगर पहला ट्रेड प्रॉफिटेबल हो गया तो अगले ट्रेड में क्वांटिटी ऑटोमेटिकली कम करके ट्रेड लेंगे, ताकि जो आपने पहले ट्रेड में प्रॉफिट कमाया है उसको आप घर लेके जाइए, उसको आप बहुत हद तक घर लेके जाइए, ठीक। आपको क्या करना है, आपको अपनी क्वांटिटी फिक्स रखनी है, कम कर सकते हैं, बढ़ाना किसी केस में नहीं, कम बिल्कुल कर सकते हैं, बढ़ाना किसी केस में नहीं है। आपको जो है किसी भी केस में जो है अपनी प्रॉफिटेबल ट्रेड होने के बाद से लॉस, आपके सेकंड ट्रेड जो है वो कम क्वांटिटी में होगा, लॉस होने के केस में किसी भी टाइम पे आप क्वांटिटी नहीं बढ़ाएंगे, और किसी भी एक ट्रेड में फिक्स रिस्क सोच के कि हाँ मतलब अगर मैंने 50 क्वांटिटी में ट्रेड लिया तो 20 पॉइंट या 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस होगा, ऐसा नहीं कि मार्केट जा रहा तो उसे छोड़ दिया, नहीं, ये छोटी सी चीज़ें आपको फॉलो करनी है, ठीक। और आपका टास्क क्या रहेगा जिससे आपको free of cost mentorship provide होगी कि आपको इस वीडियो के नीचे हर रोज़ कमेंट करना है, हर रोज़ कमेंट करना है कि विशाल सर आज मैंने ये रूल फॉलो किया, मेरी क्वांटिटी इतनी थी, विशाल सर आज मैंने ये रूल फॉलो किया। जितने दिन आप ट्रेड करेंगे, अगर आप 28 दिन ट्रेड कर रहे हैं, 28 दिन आप ये कमेंट मेरे वीडियो के नीचे आके करेंगे कि विशाल सर आज मैंने ये रूल फॉलो किया है, ठीक है। और जो यहाँ पे 28 दिन या 30 दिन पूरे के पूरे यहाँ पे रोज़ कमेंट करेगा, ठीक, और उसके बाद भी वो लॉस में रहता है, तो आपको बस उस कमेंट के साथ अपना कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन करना है। मैं खुद आपको कॉन्टैक्ट करूंगा, खुद आपका मैं ऑर्डर बुक चेक करूंगा, खुद मैं आपको बताऊंगा, खुद मैं आपको पढ़ाऊंगा कि आप कहाँ गलती कर रहे हैं, आप कहाँ लॉसेस कर रहे हैं। भाई मेरे इतना फ्री ऑफ कॉस्ट कोई चीज़ कहीं कोई नहीं करने वाला है, मैं क्यों कर रहा हूँ? मुझे थोड़े वीडियोस पे व्यूज़ मिल जाएंगे, that's it, I don't want anything else, ठीक है। मुझे ना पैसा चाहिए, पैसे मैंने ट्रेडिंग से मैं ट्रेडिंग से कमा रहा हूँ, ठीक। मुझे सिर्फ आपका ये डेडिकेशन चाहिए, मुझे सिर्फ इतना डेडिकेशन चाहिए आपका, ठीक। आप रोज़ आके वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे आप कि Vishal sir this is the rule, पहला दिन ये रूल, ये सेटअप, ये रूल मैंने फॉलो किया, दूसरा दिन रोज़ आपको कमेंट, अगर आप 30 दिन कमेंट करने के बाद भी लॉसेज में रहते हैं, मैं आपको गाइड करूँगा, ठीक। अब इससे क्या होगा ना कि आपका डिसिप्लिन इंप्रूव होगा। देखिए कंसिस्टेंसी जब तक आपकी नहीं आएगी ना, आप प्रॉफिटेबल नहीं हो पाएंगे। मैं आपको लाख बार समझा सकता हूँ, आप अगर एक दिन अलग क्वांटिटी से, मार्केट बहुत रैंडम है, हर वीडियो में कहता हूँ मार्केट बहुत रैंडम है मेरे भाई, अगर आप उसमें रैंडम चीज़ें करोगे तो कहाँ प्रॉफिटेबल हो पाओगे। एक कंसिस्टेंट चीज़ें तो करो, तब तो मार्केट से आप रिजल्ट एक्सपेक्ट कर सकते हो। मार्केट में क्यों आए थे कि एक ही दिन 1 करोड़ कमाना है कि 10-10 दिन करके 1-1 लाख रुपए कमाना है, किस लिए आए थे, ठीक है, थोड़ा थोड़ा कमाने के लिए आए थे, राइट। एक ही दिन जो कमाने के चक्कर में गया उसने लॉसेस किए ही किए हैं। खैर आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आई होप आपको ये रूल अच्छा लगा होगा, ठीक। आई होप आपको कुछ नॉलेज मिली होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a great day, bye bye.